चलिए ग्यास, question number 6 पढ़ते हैं, what is a homologous series, explain with an example तो homologous series क्या होता है, homologous, homo means same तो homologous series means, ऐसी series compound की, जिसमें एक जैसे similar compound हो chemical properties उन सारे compound की एक जैसी हो, और उनका जो functional group हो, वो भी उनमें एक ही हो obviously जब function group होगा, तो chemical properties तो उनकी सहम होगी, क्योंकि functional group ही, किसी भी compound की chemical property decide करता है, ठीक है, तो homologous series के है, इसको अगर हम definition में लिखे तो a series of similar compounds in which all the member of that series have same functional group and similar chemical properties, ठीक है, ये बात समझ में आ गए, उसके साथ साथ जो homologous series है, उसके जो compound है, उसके अगर कोई हम दो member उठाएं, तो उन दोनों member का difference होगा, वो CH2 का होगा, CH2, तो ये CH2 unit ले ले लेंगा है, क्योंकि सम्में CH2, CH2 का difference होगा, confused होगा इस बात से, देखो भी समझाता हूँ, alken की series पता है, आपको alken, alken होता है उसका formula, general formula क्या होता है, CN, H2N minus, और सो ये H2N plus 2, यह होता है na, CN, H2N plus 2, यह general formula होता है, alken का, तो alken की जो series है न, एक तरह से homologous series है, क्योंकि सब के functional group same होते हैं, सब की chemical property same होती है, और sum में, यह CH2 का difference होता है, देखो, मैं आपको बताता हूँ, example के साथ, sum में CH2 का difference कैसे होगा, सबसे पहले हम लिखेंगे, methane, methane क्या होता है, CH4, यह होगा है, methane, उसका next क्या आता है, ethane, ethane क्या होता है, ethane में 2 को होता है, तो C2, H6, उसके आदा आपको propane, यह 3 के example से समझाता हूँ, propane क्या होता है, C3, H8, अब देखलो, आप इन sum में, किसी भी 2 को उठा लो, इन दोनों को उठा लो, consecutive वाले 2 को, दो लगातार बराबर वालों को, इन दोनों को उठाओ, इन दोनों में, देखो, C2 का difference मिलेगा, यह देखलो, 1 C, इसमें जादा है, और 2 H जादा है, होगा ना, C2 का difference, similarly, अगर इन दोनों को उठाओ, होगा है, इन और प्रोपेन को, तो इसमें भी देखलो, C2 का difference है, इसमें 1 C जादा है, और 2 H जादा है, तो होगा ना, C2 का difference, तो होमोलोगर सीरीज अब आप समझ गये होंगे, तो उसका एक्जामपल यह जो पूछा रहा था, वो है, एक्जामपल हो गया, और explain मैंने करी दी, क्या होता है, होमोलोगर सीरीज, एक बार और से लो, ऐसे compounds का group, जिसमें हर member के functional group सेम हों, उसकी chemical properties भी सेम हों, और सब के कोई भी दो, अगर मैं उसके member उठाऊ तो उनमें CS2 unit का difference हो, जैसे इनमें, CS2, CS2 चलता रहता है, butane, pentane, CS2, CS2 के difference है चलता रहेगा, तो इसका example है, alkane की पूरी सीरीज, alkane पूरी सीरीज, जिसका general formula यह होता है, CNH2N plus 2, ठीक है, यह पूरा explain कर दिया, मैंने आपको question, होमोलोगर सीरीज क्या होती है, and with example, example का है, पूरी alkane सीरीज, चलो next question दिखते है, question number 7,